Hello dear friends, welcome back to this YouTube channel. और आज के इस यूट्यूब चैनल पर हम करने जा रहे हैं ICSE class 7th का sixth chapter which is nervous system. तो नर्वस सिस्टम में आपने बहुत बार ऐसे सुना होगा कि हमारी आँखें कैसे काम करती हैं, हमारे नाक कैसे काम करता है, हमारे, हम दिमाग में सोच रहे हैं कि हमने बाजू हिलाना है तो ये हिल कैसे रहा है, हमारा हार्ट कैसे काम करता है, हमारी मसल्स कैसे काम करती हैं। तो कहीं ना कहीं ये सारा का सारा जो फंक्शन है वो किस चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है, हमारे नर्वस सिस्टम के ऊपर डिपेंड करता है, जो मिलकर बना होता है हमारे दिमाग से, हमारे रीढ़ की हड्डी के अंदर प्रेजेंट स्पाइनल कॉर्ड से और बहुत सारी नर्व से। तो without any delay let's start this chapter. इस चैप्टर को हम पढ़ना भी शुरू करते हैं और समझना भी शुरू करते हैं। तो देखो, आप सभी को पता होगा कि जितने भी लिविंग बीइंग्स हैं they are dependent on number of processes which are going on in their body. ठीक है, अब ऐसा तो है नहीं कि हम जिंदा हैं, हम खाए पिए बिना, सांस लिए बिना, पलके झपकाए बिना, छींक लिए बिना रह सकते हैं। ठीक है, तो खाना भी पचाना है, रेस्पिरेशन भी करनी है, मूवमेंट भी करनी है। ये सारे प्रोसेस जो है ये इंडिपेंडेंट नहीं होते हैं। ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि आपने खाना खाया और उसका बाकी शरीर के किसी भी ऑर्गन से, किसी भी सिस्टम से कोई रिलेशन नहीं है। आप खाना खा रहे हैं तभी तो उसमें से न्यूट्रिशन मिल रहा है, उस न्यूट्रिशन को आप यूज़ कर रहे हो एनर्जी लेने के लिए, तो रेस्पिरेशन हो रही है, उसी न्यूट्रिशन से आपकी बॉडी की डेवलपमेंट हो रही है और बॉडी डेवलप हो रही है तो जो मसल्स और स्केलेटल सिस्टम डेवलप हो रहा है उसी से मूवमेंट हो रही है। इसे इस तरह से समझिए। तो जितने भी प्रोसेसेस हैं they are not independent but they are inter related to fulfil the general needs of the body. ठीक है, तो, तो सबसे पहली बात जो यहाँ पर निकल के आई वो ये है कि all functions of the body are interrelated. ठीक है, ये इंटर रिलेटेड बोल लीजिए या इंटर डिपेंडेंट बोल लीजिए। अब इसी इंटरडिपेंडेंस को, ठीक है, हम क्या कहते हैं? कोऑर्डिनेशन कहते हैं। जैसे घर होता है ना, घर पे मम्मी ही अगर सिर्फ हो तो वो पापा का काम बहुत मुश्किल से कर पाती है, पापा ही अगर हों तो वो मम्मा का काम मुश्किल से कर पाते हैं। घर में क्या होता है? डिवीजन ऑफ लेबर होता है। भाई का काम भाई करता है, बहन की काम बहन करती है, पापा का काम पापा करते हैं, और जो जो उनकी नीड और रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से वो काम करते हैं। उसी तरह से हमारी बॉडी के भी all organs interact with each other as per the need of the body, ठीक है, internally and externally. जैसे अभी मैं यहाँ पर लिख रही हूँ, ठीक है, मेरी आँखें देख रही हैं, मेरे हाथ चल रहे हैं और मेरा दिमाग सिग्नल दे रहा है कि इसको ऐसे लिखना है और इस तरह से लिखना है, ठीक है। तो मेरा दिमाग, मेरी आँखें, मेरी हाथ, मेरे हाथ की मसल्स जो हैं वो बराबर काम कर रही हैं, and even my tongue, my vocal cords, they are also working, ठीक है। तो इंटरैक्ट कर रहे हैं as per the need of the body, internally भी और एक्सटर्नली भी। इसी को हम क्या कहते हैं? कोऑर्डिनेशन, ठीक है। The interaction of these activities of living being as per the needs of the body internally और एक्सटर्नली is called coordination. अब ये जो कोऑर्डिनेशन होता है ये दो टाइप का होता है। कौन-कौन सा कोऑर्डिनेशन होता है? एक होता है नर्वस कोऑर्डिनेशन और दूसरा होता है केमिकल कोऑर्डिनेशन। नर्वस कोऑर्डिनेशन का मतलब क्या हुआ? जो हमारे नर्वस सिस्टम के थ्रू क्या होगा, गवर्न किया जाता है, ठीक है। और केमिकल कोऑर्डिनेशन का मतलब क्या होता है? केमिकल कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है जो केमिकल्स के थ्रू, ठीक है, केमिकल मैसेजेस के थ्रू, और इन केमिकल मैसेजेस को हम क्या बोलते हैं? हॉर्मोन्स। ये मैसेंजर्स है, केमिकल मैसेंजर्स के थ्रू इनको हम बोलते हैं हॉर्मोन्स, ठीक है। तो नर्वस सिस्टम को देख लेते हैं। नर्वस कोऑर्डिनेशन क्या होता है? This coordination is brought about by nervous system which is made up of, किस किस चीज का बना होता है ये? ब्रेन का बना होता है, स्पाइनल कॉर्ड का बना होता है, नर्व्स का बना होता है और सेंस ऑर्गन्स का बना होता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पर बन के बाहर आ रहा है कि नर्वस कोऑर्डिनेशन जो है वो कहाँ से ओरिजिनेट होता है? नर्वस सिस्टम से ओरिजिनेट होता है, which has four parts: brain, spinal cord, nerves and sense organs. Okay, अब एग्जाम्पल देख लेते हैं जो आपकी बुक में दिया है। When you feel hungry, you eat food. The act of eating food involves a number of coordinated activities. Your eyes look at the food placed on the table. Your brain records this information and action starts. The arms get the message as and they are raised, and the hands hold the plate in which the food is kept. The fingers pick up the food and push it into the mouth. The food goes down through the alimentary canal and after a series of processes in the body reaches the bloodstream to fulfill the requirement that had arisen when you felt hungry. आप समझ ही गए, ठीक है। आपको भूख लग रही है, बहुत सारे कोऑर्डिनेशन की एक्टिविटीज़ जो हैं वो वहाँ पे इन्वॉल्व होंगी। आपकी आँखें टेबल पर उस फूड को देख रही होंगी, ब्रेन रिकॉर्ड करेगा इन्फॉर्मेशन को, कैसा खाना है, क्या है, कैसे लेना है, चम्मच से खाना है, बिना चम्मच के खाना है, ठीक है। फिर क्या होगा, जो आर्म्स होंगी वो मैसेज को रिसीव करेंगी और रेज करेंगी हैंड, प्लेट को होल्ड करेंगी, फिर उस खाने को खाएँगी, ठीक है। फिंगर्स लेंगी और खाने को मुँह में डालेंगी। फिर खाने का क्या होगा, एलिमेंट्री कनाल में जाएगा, बहुत सारे प्रोसेसेस होंगे डाइजेशन के। डाइजेशन होने के बाद ब्लड स्ट्रीम में वो फूड जो है वो जाएगा और जो भूख लगने का कारण था वो क्या होगा, शांत होगा। उसके अलावा टेनिस लाइक के जो गेम है, टेनिस जैसी जो फास्ट गेम होती है उसमें भी कोऑर्डिनेशन चाहिए होता है, किस किस चीज़ का, मसल्स का, ब्रेन की जजमेंट का और आइज़ की ऑब्जर्वेशन का। अब स्प्रेन्ड एंकल कई बार मोच हो जाती है, चोट लगती है तो वहाँ पे हमें क्या होता है, दर्द होता है। दर्द क्यों होता है ये बताने के लिए कि वहाँ पर चोट लगी है, उसको ज़्यादा हिलाओ डुलाओ मत ताकि वो जल्दी रिकवर हो सके। Second is chemical coordination. Chemical coordination का मतलब मैंने बता दिया कि जो केमिकल मैसेंजर्स से हमें कोऑर्डिनेशन मिलता है, इन केमिकल मैसेंजर्स को हम क्या कहते हैं, हॉर्मोन्स कहते हैं। और इसमें भी एग्जाम्पल दिया है, देखो जब कुत्ता आपके पीछे भागता है ना तो आप क्या है, बहुत तेज़ भागना शुरू कर देते हो। आपके दिल की धड़कनें बढ़ जाती हैं और आपको पता भी नहीं लगता कि आप कब इतना तेज़ भागना स्टार्ट कर दिए। आपको लगता है कि आपके अंदर उसेन बोल्ट आ गया। हुँ? तो ये जो सिचुएशन है, ये हमारी बॉडी के अंदर फियर एंड फाइट हार्मोन जो है वो उसके रिलीज होने की वजह से हुई, जिसकी वजह से ब्लड में एक्स्ट्रा एनर्जी और स्ट्रेंथ मिली कि आप भाग सकें। ओके, सो ये था केमिकल कोऑर्डिनेशन। अब हम देखते हैं कि ये जो नर्वस सिस्टम है इसका स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होता है न्यूरॉन। तो इसका नर्वस सिस्टम का structural and functional unit is neuron. और इसी न्यूरॉन को हम और क्या कहते हैं, नर्व सेल भी कहते हैं। ठीक है बच्चों, न्यूरॉन और नर्व सेल कहते हैं। तो देखते हैं ये न्यूरॉन जो है ये दो मेन पार्ट से मिलकर बना होता है। एक होती है मेन सेल बॉडी जिसको साइटॉन कहते हैं, जिसमें नंबर ऑफ फाइन प्रोसेसेस होती हैं और उन प्रोसेसेस को क्या कहते हैं, डेंड्राइट्स कहते हैं। और एक लॉन्ग प्रोसेस होती है जिसको एक्सॉन कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये एक न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है। This is the cyton. Cyton is cell body and this tail like part is known as axon, which is a long process. ठीक है, इसको क्या कहते हैं, एक्सॉन। याद कर लो, नर्व सेल के दो पार्ट होते हैं, one is cyton and second is axon. Okay, clear है। अब ये जो साइटॉन है इसके अंदर क्या होता है, एक न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है और इसी सेल बॉडी की कुछ ब्रांचेस जैसी बनी हुई होती हैं जिनको हम क्या कहते हैं, डेंड्राइट्स कहते हैं। So these dendrites are fine processes. ठीक है, number of fine processes are present which are known as dendrites. ठीक है, और इसके अलावा यहाँ पर क्या होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है।
न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है साइटॉन में। बाकी सेल ऑर्गेनेलीज भी प्रेजेंट होंगी, लेकिन मेन ये चीज़ें प्रेजेंट होती हैं। अब इस एक्सॉन में क्या क्या पार्ट्स हैं, आपको एग्जाम में ये डायग्राम आ सकता है और फिर बोलेंगे कि लेबल करो इसको, ठीक है। इस एक्सॉन में क्या क्या होता है, कुछ नोड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। अगर ये आपका साइटॉन है तो इसकी एक लॉन्ग प्रोसेस होगी जिसको हमने एक्सॉन बोला, ठीक है। इस साइटॉन में क्या है, एक न्यूक्लियस है, डेंड्राइट्स हैं जो ब्रांच्ड प्रोसेसेस होती हैं साइटॉन की, और यहाँ पर एक्सॉन में हमें कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर क्या है, this is node of Ranvier. ये जो होती है ये होती है शीथ। बड़ी क्लासों में आप पढ़ोगे कि ये होती है माइलिन शीथ, ठीक है। और यहाँ पर ये प्रेजेंट होता है internode, node of Ranvier, internode और शीथ, ये पार्ट हैं एक्सॉन के। ये पूरा क्या है, axon, and this one is cyton. ये एक्सॉन की जो एंडिंग होती है यहाँ पे टर्मिनल प्रोसेसेस होते हैं, टर्मिनल प्रोसेसेस यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, या इनको आप ब्रांचेस भी कहते हो। और इनका काम क्या होता है, कन्वे करना मैसेज को, ठीक है। और ये क्या करती है, रिसीव करती है। साइटॉन रिसीव द मैसेज, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ये इस तरह से मैसेज जो है चलता है। सो मैसेज यहाँ पर इम्पल्स का मतलब क्या है, डायरेक्शन ऑफ इम्पल्स, मैसेज है यहाँ पर मतलब, ठीक है। तो डेंड्राइट जो है यहाँ पे मैसेज रिसीव करता है। ये message through the axon terminal portion से होते हुए नेक्स्ट साइटॉन के पास या जहाँ पर भी इसको जाना है उसके पास चला जाता है। अब ये जो टर्मिनल प्रोसेस है यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर क्या होता है, this is the last axon, ये इसके टर्मिनल प्रोसेसेस हैं। और यहाँ पर क्या है, ये सिग्नल को पास करने के लिए यहाँ पर ढेर सारे डेंड्राइट्स जो हैं वो दूसरे न्यूरॉन के प्रेजेंट है। ये फर्स्ट न्यूरॉन का एक्सॉन है और ये सेकेंड न्यूरॉन का साइटॉन है। ठीक है, यहाँ पे बीच में एक स्पेस है जहाँ पर एक्सॉन और डेंड्राइट जो हैं वो क्या हो रहे हैं, मिल रहे हैं। ठीक है, ये क्या हो रहा है, यहाँ पर कांटेक्ट हो रहा है। तो जहाँ पर भी एक्सॉन और डेंड्राइट का कांटेक्ट होता है इस जगह को हम कहते हैं साइनैप्स। ठीक है, so what is the synapse, पहले इसको पढ़ लेते हैं यहाँ पे। The cell body contain a nucleus, the dendrites are cytoplasmic extension of the cell body. They receive messages from the organs and transmit them through the cell body into the axon, which transmits the message. The end of the axon terminate into a number of branches called terminal branches. आगे देखते हैं। The individual neuron make contact through these processes. The terminal branches of axon of one neuron, जैसे यहाँ पर बताया, terminal branches of the axon of one neuron lie very close to the dendrites of another neuron. This point of contact is called synapse. It is at the synapse that message is transmitted from the axon of one neuron to the dendrites of the next neuron. Messages are relayed in this manner from one neuron to the next neuron. ठीक है, तो इस तरह से एक चेन जो है वो बनती जाती है। ये साइटॉन है, इसका एक्सॉन है, साइटॉन है, इसका एक्सॉन है, और इस तरह से मैसेजेस जो हैं वो कन्वे होते रहते हैं। यहाँ पे बीच में साइनैप्स जो है वो अपीयर होगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अब हम देखते हैं टाइप्स ऑफ Neuron. Neuron के कितने टाइप्स होते हैं? न्यूरॉन देखो तीन टाइप के होते हैं, देख लेते हैं कौन कौन से हैं। एक होता है सेंसरी न्यूरॉन, दूसरा होता है मोटर न्यूरॉन और तीसरा होता है associated neuron. Sensory neuron, motor neuron, associated neuron. इस डायग्राम को देखते हैं। सेंसरी न्यूरॉन्स वो न्यूरॉन्स होते हैं जो इम्पल्स, इम्पल्स का मतलब मैंने आपको बताया क्या है, सिग्नल है, ठीक है। जो सिग्नल को सेंसरी सेल से या सेंस ऑर्गन से कहाँ लेके जाएँगे, स्पाइनल कॉर्ड या ब्रेन तक लेकर जाएँगे।
सपोज़ या एग्ज़ाम्पल के लिए ले लेते हैं कि ये जो सेंसरी ऑर्गन है, ये है आपकी आँख। आपकी आँख ने कुछ देखा और वो सिग्नल ब्रेन तक अगर लेकर जाना है, स्पाइनल कॉर्ड तक अगर लेकर जाना है, तो ये काम किसका है? सेंसरी न्यूरॉन्स का। ठीक है, सेंसरी न्यूरॉन्स का काम है। तो सेंसरी न्यूरॉन क्या करेंगे? रिसेप्टर से, यानी जो आपका आई है, वहाँ से कंडक्ट करेंगे कहाँ? सेल बॉडी को, और वहाँ से लेकर जाएँगे आपके स्पाइनल कॉर्ड या ब्रेन तक लेकर जाएँगे। अब ये तो हमने पहले ही डिस्कस कर दिया ना कि ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, नर्व्स और सेंस ऑर्गन्स ये सारे किस चीज़ के मिलकर बने हुए हैं? न्यूरॉन्स से मिलकर बने हुए हैं। इनका स्ट्रक्चरल यूनिट भी न्यूरॉन है और फंक्शनल यूनिट भी न्यूरॉन है। तो सेंसरी ऑर्गन कहाँ से? From sense organs to brain और spinal cord. Okay, second is motor neuron. अब मोटर न्यूरॉन का काम क्या होता है? ब्रेन से मैसेज लेकर जाना, ठीक है, कहाँ को? इफेक्टर को। इफेक्टर क्या हुआ? ग्लैंड और मसल। अभी मैंने देखा, मैंने यहाँ पर देखा, क्या देखा कि यहाँ पर सेंसरी न्यूरॉन्स का मतलब लिखा हुआ है। मैंने सिग्नल ब्रेन को भेजा, फिर मैंने देखा कि मोटर न्यूरॉन्स को, मोटर न्यूरॉन्स है, मुझे इसे अंडरलाइन करना है। तो मेरे दिमाग ने सोचा और सिग्नल दिया किसको? मेरे हाथ को। तो दिमाग से हाथ की तरफ़ जो सिग्नल गया, from brain to the gland और muscle which is known as effector, वो क्या होती हैं? Motor neuron. फ्रॉम ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, मैं ऐसे लिख रही हूँ इसको, spinal cord to effector. Effector कौन सी जगह हुई? जो एक्ट करेगी, ठीक है, कोई ग्लैंड हो सकती है या कोई मसल हो सकती है। थर्ड है एसोसिएटेड न्यूरॉन। तो एसोसिएटेड न्यूरॉन्स कैसे न्यूरॉन होते हैं? ये स्पाइनल कॉर्ड में होते हैं, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड में होते हैं और ये एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं, ठीक है। Associated transmit the impulse From one neuron to another. ठीक है, अब यह स्पाइनल कॉर्ड पे कोई काम हो रहा है, ये स्पाइनल कॉर्ड है, यहाँ पर कोई काम हो रहा है, तो अब ऐसा थोड़ी होगा यहाँ पर एक एक्सॉन से दूसरे एक्सॉन तक लेकर जाना है, एक साइटॉन से दूसरे साइटॉन तक लेकर जाना है, या एक नर्व नर्व सेल से, एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक सिग्नल को पास करना है इस कहाँ पर, स्पाइनल कॉर्ड में। तो ये काम कौन करेगा, एसोसिएटेड न्यूरॉन करेंगे या एसोसिएशन न्यूरॉन्स जो हैं वो ये काम करते हैं, जो एक दूसरे के साथ कांटेक्ट को फिक्स करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो है यहाँ पर वो है नर्व। तो नर्व के बारे में अब हम देखते हैं। हम कहते हैं ना कि हमारी नस दब गई, कभी ऐसे सुना होगा आपने, घर पे बोलते कि मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मेरी डॉक्टर ने कहा है कि मेरी नस दब गई है। तो ये नस या नर्व्स जो है ये क्या होती हैं? ठीक है, तो नर्व जो है इसको आप ऐसा समझ लीजिए कि एक बंडल है तार का। तार का बंडल आपने देखा ही होगा, एक तार का बंडल है और उस तार के बंडल के अंदर बहुत सारी तारें होती हैं। ठीक है, बिजली की वायर अगर आपने देखी हो तो उस वायर के अंदर आपको ढेर सारी वायर्स जो हैं वो देखने को मिलती हैं। जैसे ये एक वायर है, इसके अंदर यहाँ पर अगर मैं देखूं तो बाहर ये एक शीट होती है और इसके अंदर आपको दो तीन वायर्स जो हैं वो देखने को मिलती हैं। ठीक है, ठीक इसी तरह से यहाँ नर्व्स में भी एक बंडल होता है और ये बंडल किस चीज़ का होता है, ये बंडल होता है आपका एक्सॉन्स का, बंडल ऑफ एक्सॉन्स। एक्सॉन्स तो आपको पता है क्या होते हैं, axon is a part of neuron. ये बंडल ऑफ एक्सॉन्स जो हैं ये कवर्ड रहते हैं, जैसे यहाँ पर दिखाया गया ना, ये कवर्ड रहते हैं थ्रू अ शीट। ठीक है, एक शीट है उससे कवर्ड रहते हैं जिसको हम बोलते हैं ट्यूबुलर मेडुलरी शीट। शीथ मतलब कवरिंग। ठीक है, enclosed in a tubular medullary sheath. A nerve is formed of a bundle of axons, that is nerve fiber, which are enclosed in a tubular medullary sheath. तो ये क्या बन जाता है, एक नर्व बन जाती है।
इसका काम क्या होता है? It acts like an insulation and prevents mixing of impulses in the adjacent fibers. अब हो सकता है कि इसके साथ यहाँ पे दूसरा और तीसरा फाइबर भी प्रेजेंट हो, तो यहाँ पर क्या होगा, ये अलग सिग्नल लेके जा रहा है, ये नर्व अलग सिग्नल लेके जा रही है, ये नर्व अलग सिग्नल लेके जा रही है, तो इंसुलेशन कौन प्रोवाइड करेगा, इन सिग्नल्स को अलग अलग कौन रखता है? ये ट्यूबुलर मेडुलरी शीथ जो है ये इंसुलेशन प्रोवाइड करवाती है। ठीक उसी तरह जिस तरह वायर की में करंट की इंसुलेशन जो है वो होती है। अब ये नर्व्स भी जो हैं ये फर्दर थ्री टाइप्स की हैं, सेंसरी नर्व्स, मोटर नर्व्स और मिक्स्ड नर्व्स। ठीक है जी। सेंसरी नर्व्स में क्या होंगे? सेंसरी न्यूरॉन्स होंगे। ठीक है, सेंसरी नर्व्स में क्या होंगे? सेंसरी न्यूरॉन्स होंगे, जैसे हमारी आंख की ऑप्टिक नर्व, एग्जाम्पल याद करने हैं। मोटर नर्व में क्या होंगे? सिर्फ मोटर न्यूरॉन्स होंगे। मोटर क्या करती है? चलती है ना, उसी तरह से यहाँ पे भी चलने वाला जो काम कर रहे हैं, ठीक है, ओनली मोटर न्यूरॉन्स होंगे, ये वाले न्यूरॉन्स जो कहाँ से, ब्रेन से इफेक्टर तक जाते हैं, ग्लैंड और मसल्स तक जाते हैं। तो मोटर नर्व्स में जैसे मसल्स ऑफ आईबॉल, हमारा आईबॉल, आंखें जो हमारी रोटेट करती हैं वो किसकी वजह से रोटेट करती हैं? इन मसल्स की वजह से रोटेट करती हैं। और थर्ड कौन सी होगी? मिक्स्ड नर्व, जिसमें सेंसरी नर्व्स भी होंगी और मोटर नर्व्स भी होंगी, सेंसरी न्यूरॉन्स भी होंगे और मोटर न्यूरॉन्स भी होंगे। जैसे हमारी टंग जो है वो संग, वो क्या करती है? हिलती भी है और स्वाद भी लेती है। तो nerve which goes to the tongue contain both sensory neurons and motor neurons. ठीक है, तीन तरह के हो गए। तो आज के लिए मुझे लगता है कि इस आ, वीडियो के लिए इतना ही। हम जल्दी से इसको रिवाइज कर लेते हैं कि हमने आज क्या-क्या पढ़ा। हमने स्टार्ट किया है chapter nervous system class seventh ICSE board का। इसमें हमने देखा कि हमारी बॉडी के जितने भी फंक्शंस हैं वो क्या हैं, इंटरडिपेंडेंट हैं, और सारे के सारे ऑर्गन्स जो हैं, ऑर्गन सिस्टम्स जो हैं वो एक दूसरे के साथ इंटरैक्ट करते हैं जैसी जैसी नीड होती है, जैसे जैसे रिक्वायरमेंट होती है। और इसी फंक्शनिंग की जो बॉडी की ये फंक्शनिंग है, this is known as coordination. Now the coordination in body is of two types. One is nervous coordination and second is chemical coordination. Nervous coordination is governed by nervous system and chemical coordination is governed by hormones which are chemical messengers.
Nervous system की अगर हम बात करें, it is constituted of brain, spinal cord, nerves and sense organs. चार पार्ट हैं इसके। The structural and functional unit is neuron, which is also known as nerve cell. This nerve cell has two parts. One is cyton and another one is axon. The impulse, which is the signal, passes from cyton to axon. ठीक है, साइटॉन क्या है? साइटोप्लाज्मिक बॉडी है in which nucleus is contained and it has some fine processes which are known as dendrites. Important है, न्यूक्लियस होता है इसमें। This part of the neuron act as a receiver of the message. And what is axon? Axon is the terminal part, ठीक है, which has terminal processes. इनको हम ब्रांचेस भी कहते हैं। And the function of axon is to convey message. The part of, uh, the contact site of axon of first neuron and the dendrite of second neuron is known as synapse. When we talk about types of neuron, it is of three types. One is sensory neuron, then motor neuron, then associated neurons. Sensory neurons कैसे होते हैं? Which take impulse from the sense organs and send them to brain or spinal cord. Motor neurons are the neurons which take signal from brain and send it to effector, which is gland or muscle. And third one is associated or association neuron, which are present in spinal cord, और ये एक दूसरे के साथ कैसी होती हैं? एसोसिएटेड होती हैं। They transmit the impulse from one neuron to another. इसके अलावा we read about nerve. Nerve क्या होती है? Nerve is a bundle of axons which are enclosed in a tubular medullary sheath. ठीक है, एक्सॉन का बंडल है, ट्यूबुलर मेडुलरी शीथ है। दिस ट्यूबुलर मेडुलरी शीथ का काम क्या होता है? इंसुलेशन प्रोवाइड करवाना। ठीक है, सो स्ट्रक्चर के बेसिस पे ये न्यूरॉन, ये नर्व जो हैं, ये थ्री टाइप्स की होती हैं। One is sensory nerve, second is motor nerve and third is mixed nerve. Sensory nerves consist of sensory neurons. Example is given here, your optic nerve of the eye. Motor nerve consists of motor neurons.
And mixed nerve consist of sensory plus motor neurons. So आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर अपने बाकी साथियों के साथ इसको शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। इसका नेक्स्ट पार्ट जो है वो नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you.